नमस्कार सभी शिक्षक साथियों का स्वागत है हमारे YouTube channel A S academy में। साथियों, आज हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं कि NAS मॉड्यूल फर्स्ट का जो पेपर हुआ था उसके रिजल्ट की एंट्री हमें Swift Chat के माध्यम से साथियों सतत MP में एंट्री करना थी, यानी उसका सर्वे करना था। तो उस सर्वे को हमें कैसे करना है तो चलिए हम सीखते हैं। साथियों, सबसे पहले तो हम Swift Chat को ओपन कर लेंगे। Swift Chat को ओपन करने के बाद आप लोग जैसा कि देख पा रहे हैं, यहाँ पर पहला ऑप्शन आपको सतत MP का दिख रहा है। आपको इस सतत MP के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको यहाँ पर अपने स्कूल के प्रधान अध्यापक की यूनिक आईडी डालना पड़ेगी। तो मैं यहाँ पर यूनिक आईडी डाल देता हूँ। साथियों, यूनिक आईडी मैंने जैसा कि डाली, डालने के बाद यहाँ पर मैंने इसको एंटर कर दिया। एंटर करने के बाद देखिएगा मुझे यहाँ पर आ, मेरे जो विद्यालय के प्रधान अध्यापक हैं उनकी यूनिक आईडी के माध्यम से उनका नाम भी आ गया, सारी चीज़ें हैं। अब मुझे यहाँ पर हाँ या ना के विवरण पर क्लिक करना है। तो साथियों, सबसे पहले मैं हाँ, ये विवरण मेरा सही है तो मैं हाँ के विवरण पर क्लिक करूँगा। हाँ, विवरण सही है। साथियों, यहाँ तक पहुँचने के बाद अब आपको देखना है कि इस सर्वे में आगे करना है, उपलब्ध सर्वे को एक्सेस करें, यानी जो आप सर्वे कर रहे हैं उसको एक्सेस करें, मतलब उसको करना चाहते हैं, या सर्वे आईडी दर्ज करें, या मेरे सर्वे। आपने जो सर्वे कर लिए हैं उसके माध्यम से आपको यहाँ पता चलेंगे। लेकिन आपको सबसे पहले यहाँ पर पहले ऑप्शन उपलब्ध सर्वे सर्च को एक्सेस करें, इस पर आपको क्लिक करना है। साथियों, जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आपको पता है यहाँ पर हमारे जो NAS मॉड्यूल फर्स्ट का जो टेस्ट हुआ है उसमें क्लास थर्ड के लिए और क्लास सिक्स के लिए आ रहा है। तो साथियों, हमें यहाँ पर प्राइमरी का है तो हमारे लिए क्या करना है, ऊपर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही हम ऊपर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो साथियों यहाँ पर फिर से आगे एक स्टेप हमें डिटेल मांग रहा है और डिटेल के माध्यम से आप देख पा रहे हैं कि हमारा जो डिटेल है इसका हम स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। सर्वे आईडी है NAS मोक डैश और जीरो वन जीरो थ्री है। तो साथियों, आप इसको नोट जरूर कर लीजिएगा क्योंकि आपको बाद में परेशानी जिससे ना हो। यदि आप भूल भी जाएंगे तो आप इस आईडी के माध्यम से सारी चीज़ें निकाल पाएंगे, ठीक है। तो साथियों, मैं अब इसको हाँ करता हूँ और कृपया विवरण की पुष्टि करेंगे, तो मैंने हाँ कर दिया, ठीक है। हाँ करने के बाद कृपया स्कूल का यूडाइस कोड मांग रहा है, तो मैंने स्कूल का यूडाइस कोड यहाँ पर डाल देता हूँ। यूडाइस कोड दो सौ तीस वन। साथियों, मैंने अपने स्कूल का यूडाइस कोड डाल दिया और यहाँ पर मैंने एंट्री कर दी। एंट्री करने के बाद अब देखिएगा स्कूल का नाम आ गया। बोल रहा है कृपया अपने स्कूल के विवरण की पुष्टि करें, तो मैंने हाँ कर दिया। इसके बाद अब मुझे सर्वे करना है, तो उसने मुझे सारी डिटेल दी। साथियों, डिटेल देने के बाद अब वो ये कह रहा है कि आप अपना सर्वे जारी रखें। तो साथियों, मैं इसमें सर्वे जारी रखूंगा। जारी रखने के बाद अब देखिएगा मैं इसको करूंगा। करने के बाद ये मुझे सारी चीज़ें यहाँ पर स्टार्ट हो जाएंगी और स्टार्ट होने के बाद इन्होंने बोला मुझे आपके सहेज कर रख सकते हैं, तो मैंने यहाँ पर सेव करके उसको रख दिया है। और यहाँ पर पहला क्वेश्चन आ रहा है साथियों, स्कूल का डाइस कोड जो हमारा ये है बिल्कुल सही है, मैं इसको आगे बढ़ाता हूं साथियों, सहेजें और जारी रखें। देखिएगा ये स्टार्ट हो गया है। ये मेरी जो अपना शिक्षक का कोड डालें, यानी ये यूनिक आईडी है, यूनिक आईडी मैंने C E three nine one nine डाल दिया और इसको मैंने जारी आगे रखा साथियों। आगे रखने के बाद अब मेरे से नेक्स्ट फोर्थ नंबर का क्वेश्चन पूछ रहा है, कक्षा में शिक्षा का जो माध्यम क्या है, तो हिंदी है साथियों, हिंदी पर मैंने क्लिक किया और जारी रख के सेव करी। आगे पूछ रहा है अपनी कक्षा का चुनाव करें, यानी कक्षा तीन या कक्षा छः, तो साथियों हम कक्षा तीन की बात कर रहे हैं, तो सहेजें और जारी रखें। सहेजें और जारी रखें, देखिएगा जो ये लिखा है इस पे आपको बार बार क्लिक करना है। यदि आप बैक में जाना चाहते हैं तो आप पिछले वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं, जिससे आपको पीछे जा सकते हैं। सहेजें और जारी रखें, मैं आगे आया। कक्षा में कुल नामांकित विद्यार्थियों की संख्या साथियों मेरे यहाँ चालीस है, तो मैंने चालीस लिख दिया। चालीस लिखने के बाद फिर से आगे क्वेश्चन पूछ रहा है, कक्षा में कुल उपस्थित विद्यार्थियों की संख्या साथियों मेरे यहाँ जैसे थर्टी फोर थी तो मैंने थर्टी फोर रखा और आगे सेव कर दिया। कक्षा में टेस्ट दे रहे थे उसमें से पहला प्रश्न कितने बच्चों ने सही किया, तो यहाँ पर तैंतीस बच्चों ने सही किया और मैंने आगे सेव कर दिया। प्रश्न क्रमांक दूसरे में सही जवाब देने वाले विद्यार्थियों की संख्या क्या है, तो यहाँ पर इकतीस है साथियों, मैंने इकतीस करके सेव कर दिया। ठीक है, इसी प्रक्रिया को आगे दोहराना है। तीन वाले प्रश्न को कितने बच्चों ने सही किया, इकतीस ने किया, इसको मैंने आगे सही कर दिया। अब मैं जल्दी कर रहा हूं, थोड़ा सा आप ध्यान दीजिएगा, पढ़ते जाइएगा। चार वाला प्रश्न बच्चों ने अट्ठाईस बच्चों ने सही किया, मैंने अट्ठाईस डाल दिया। पांच वाला जो प्रश्न है साथियों सत्रह बच्चों ने किया, सेव कर दिया। यानी तेरह, फिर यहाँ पर आठ, देखिएगा मैं आठ के बाद साथियों बच्चे हैं तीन और जीरो। ये आप निकाल के रख लीजिए मेरे जैसे, यदि आप निकाल के रख लेंगे तो आपको आसानी होगी किस बच्चे ने कितने आंसर का जवाब दिया, नहीं तो बाद में आप फिर परेशान हो जाएंगे और अंत में आपको फिर से प्रोसीजर डबल करना पड़ेगी। वह कंप्लीट हो गया, देखिएगा मेरे यहाँ पे ये फोर्टी फाइव कंप्लीट हो चुके हैं। मैंने सर्वे समाप्त करें, अब यहाँ पे आ गया, आप देख रहे हैं। इसको मुझे सहेजना है आगे। पैंतालीस में मेरे को लास्ट बच्चे ने तीन प्रश्नों के जवाब दिए हैं साथियों। अब यहाँ पर आ रहा है, मैंने तीन लिख दिया, उसके बाद आ रहा है सर्वे समाप्त करें, तो मैं सर्वे समाप्त करना चाहता हूँ तो सर्वे समाप्त पर क्लिक करूँ। यदि कोई गलती हो गई चेक करना चाहता हूँ तो पिछले पर क्लिक करूँ। अब साथियों सर्वे समाप्त पर मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पर क्या आ रहा है, क्या आपने अपनी प्रक्रिया सबमिट करना चाहते हैं और चैट जारी रखना चाहते हैं तो आप इसको या तो रद्द करें या फिर आपकी पुष्टि करें। तो साथियों मैं यहाँ पर आपको बता दूं पुष्टि वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूं क्योंकि सही है, मैंने इसको सबमिट कर दिया। इन्होंने साथियों यहाँ पर स्पष्ट लिखा गया survey NAS Mock dash zero one dash zero three सफलतापूर्वक सबमिट कर दिया गया है, कृपया नीचे दिए गए कोई विकल्प चुनें। दोहराए गए परीक्षण या होम मेन्यू पे आप जा सकते हैं साथियों। तो मैं यहाँ पर होम मेन्यू पे जाऊंगा क्योंकि अब मुझे आवश्यकता नहीं, मेरा सब कुछ कंप्लीट हो चुका है। साथियों ये सर्वे आप इसी तरीके से अपने विद्यालय का करिएगा। आपको कोई भी परेशानी रहती है, कोई भी आपके मन में इससे रिलेटेड परेशानी है तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। मैं पूरी कोशिश करूंगा साथियों कि आपके सभी प्रश्नों के जवाब दूं। तो साथियों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जब तक के लिए नमस्कार। लेकिन ध्यान रखिएगा साथियों, इसी प्रकार के और वीडियो चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you.